तो ये रहे दोस्तों अभी हम I S B T bus stand Shimla, काफ़ी बड़ा बस स्टैंड है। और ये रही हमारी बस यहाँ पे, ये सामने आप बिल्कुल देख सकते हैं, ये है हिमानी डिलक्स। हम जा रहे हैं manali, आठ बीस पे हमारी बस यहाँ से चलेगी। तो हमारी बस पूरी तरह से खाली है और अभी इसी में हम जाएंगे दोस्तों। ये रही हमारी सीट, चार्जिंग पोर्ट इसमें दिया गया है और यहाँ पे फैन लगा है और आगे रहा कैबिन। तो अभी दोस्तों ऑलमोस्ट खाली है, आठ बीस पे चलेगी। तो दोस्तों पहुँच चुके हैं manali और अभी हम हैं manali के मॉल रोड में। दोस्तों लगभग सारी दुकानें भी फ़िलहाल बंद है। तो सुबह के टाइम पहुँचे दोस्तों, लगभग आठ बज के बीस मिनट पे हम Shimla से चले थे I S B T से और साढ़े पाँच बजे के करीब में हम यहाँ manali पहुँचे। तो दोस्तों निकलते सीधे मॉल रोड पे आए और अभी फ़िलहाल दोस्तों बहुत ही ज़्यादा ठंड है, तो हाथ पैर दोस्तों अभी काँप रहे हैं। तो देखते भी सूझ नहीं रहा कि अभी क्या करें। फ़िलहाल तो अभी कहीं देख के अच्छी सी जगह वहाँ बैठ जाते हैं। ये रहा दोस्तों अभी फ़िलहाल के लिए manali और यह आए हैं हम यहाँ पे। अभी फ़िलहाल कोई प्लान नहीं है कि कहाँ जाना है। तो काफ़ी दोस्तों ठीक ठाक सफ़र रहा, बाकी तो बस में क्या ही बताएं आपको। तो यह है भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी जी की प्रतिमा और बाकी जब मॉल खुलेगा उसके बाद ही आगे की जानकारी आपको देंगे।
तो दोस्तों ये रहा हमारा हॉस्टल मुस्टैक manali. तो यहाँ पे दोस्तों हमने लिया है टू नाइट्स का स्टे और पर बेड यहाँ पे हमको कॉस्ट पड़ी है थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ की। तो दोस्तों फोर बेड शेयरिंग में ये रूम हमको मिला है, जिसमें से हमने टू बेड्स लिए हैं। बाकी दोस्तों रूम तो अभी हमको फिलहाल ठीक ठाक लग रहा है, जो मैट्रेस है वो भी काफ़ी आरामदायक यहाँ पे हमको लगे हैं। और दोस्तों ये हॉस्टल manali के ओल्ड manali में स्थित है, तो मैक्सिमम बैकपैकर्स हॉस्टल आपको ओल्ड manali में ही देखने को मिलेंगे। बाकी दोस्तों रूम अच्छा है, वाईफाई की सुविधा है और साथ में ही दोस्तों लॉकर फैसिलिटी आपको यहाँ पे मिलेगी, जिसमें आप अपना कीमती सामान यहाँ पे रख सकते हैं। तो ये रहे दोस्तों बाईसाइकिल रेंटल शॉप। तो दोस्तों यहीं से हमने अपनी बाईसाइकिल रेंट पे ली, जिसका हमने फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर बाइक के लिए पे किया।
चल चल चल, मोड़ ले मोड़ ले मोड़ ले मोड़ ले। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं मॉल रोड manali में। तो सुबह के टाइम मैंने आपको दिखाया था कि सारी दुकानें यहाँ पे बंद थी। दोस्तों अब लगभग यहाँ पे सभी दुकानें खुल चुकी है। देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे शॉप्स है और जो भी आइटम है जो भी आपको लेना है, मल्टीपल शॉप्स है। और सुबह हम यहाँ पे आए थे, जब बस से उतरे थे डायरेक्ट दोस्तों हम यहीं पे आए थे, लेकिन उस टाइम सुबह मॉल बंद था दोस्तों, ठंड भी काफ़ी ज़्यादा थी। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे ऑल शॉप्स ओपन हो चुकी है और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी आपको सामान लेना है वो यहाँ पे उपलब्ध हो जाएगा। और अभी हम अपनी माउंटेन बाइक से यहाँ पे आए हैं। <laughs>
मन कर रहा है यहाँ से लद्दाख ही चले ना इसमें।
बिल्कुल दोस्तों, बाकी मॉल रोड का भी हम नज़ारा देख रहे हैं, इसको हम एक्सप्लोर कर रहे हैं। वैसे तो दोस्तों सुबह हमने यहाँ पे ऑलमोस्ट मॉल रोड को कवर कर लिया था, लेकिन शॉप उस टाइम खुली नहीं थी।
अब सुबह की क्लिप देख सकते हैं।
तो फिलहाल दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पे मॉल रोड में ही माता दुर्गा का मंदिर है। बैंक्स यहाँ पे दोस्तों, क्योंकि मॉल है तो बैंक्स की सुविधा भी यहाँ पे आपको मिल जाएगी। ये H R T C bus stand Manali है, यहाँ पे बसें वगैरह लगी हुई है। और ये आप दोस्तों ऊंची पहाड़ियाँ यहाँ से देख सकते हो, कितनी आकर्षित दोस्तों ये पहाड़ियाँ है। ये पहाड़ियाँ manali की शान को बढ़ाती है। अगर आप देखोगे दोस्तों तो manali जो ऊंचे पहाड़ है उसके ठीक बीचों में आपको मिलेगी। व्यास नदी के पास बसा manali शहर अपने आप में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है और दुनिया भर के टूरिस्ट हर जगह से यहाँ पे आते रहते हैं। और ठीक बस स्टैंड के साथ में ही मॉल रोड आपको मिल जाएगा। और ये रहा manali होटलियर्स एसोसिएशन, यहाँ पे देख सकते हैं ये टैक्सी ऑपरेटर यूनियन manali है। आप नंबर जो है यहाँ का नोट डाउन कर सकते हैं, जब भी आपको टैक्सी की ज़रूरत होगी तो आप यहाँ से टैक्सी वगैरह ले सकते हैं। होटल दोस्तों अभी के हिसाब से जो रेट है वो थोड़े ऑफ सीजन के है, लगभग thousand, twelve hundred, fifteen hundred, two thousand, तो इस रेंज में आपको यहाँ पे होटल्स वगैरह मिलेंगे। अगर आप चाहते हो कि आपको मॉल रोड के पास में होटल चाहिए तो आपको मिलेगा, लेकिन कॉस्ट थोड़ी हाई रहेगी दोस्तों। तो उस हिसाब से फिलहाल हमने तो अपने लिए हॉस्टल लिया है जो moustache hostel manali है। अगर आप फ्रेंड्स के साथ आ रहे हो तो मैं रेकमेंड करूँगा हॉस्टल में आप रह सकते हो। अगर आप फैमिली के साथ हो तो आपके लिए होटल बेस्ट ऑप्शन रहेगा। होटल्स की दोस्तों यहाँ पे कोई कमी नहीं है, तो आपको महंगा चाहिए, सस्ता चाहिए, बजट में चाहिए, कॉस्ट फ्रेंडली चाहिए, या फिर आपका बजट हाई है तो आपको महंगा चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे
ये यहाँ पे हमने ब्रेकफास्ट किया था।
होटल मिल जाएंगे। तो यहाँ पे हमने मॉर्निंग में जो ये आप आईबैक्स होटल देख रहे हैं, यहाँ पे हमने सुबह ब्रेकफास्ट किया था। उस टाइम हमको मॉर्निंग के टाइम में यही होटल खुला मिला था यहाँ पे, बाकी ऑलमोस्ट बंद थे, तो हमने यहीं पे अपना ब्रेकफास्ट किया। बाकी हर कदम कदम पे आपको यहाँ पे होटल मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप शॉप देख सकते हैं, यहाँ की शॉल, जितनी भी आप शॉल चाहते हो तरह तरह की यहाँ पे शॉल है। कुल्लवी शॉल है और पश्मीना शॉल है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे अपनी पसंद की आप यहाँ पे शॉल ले सकते हैं, अच्छी क्वालिटी की शॉल आपको यहाँ पे मिल जाएगी। कुल्लू की शॉल बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है दोस्तों, तो अगर आपको अच्छे लगे तो आप ज़रूर ले सकते हैं। बाकी ऐसे करते करते दोस्तों ये काफ़ी लंबा रोड है। बाकी यहाँ से आगे तो फिलहाल अभी कोई शॉप उतनी नहीं है, पी डब्ल्यू डी के सर्किट हाउस वगैरह है, बाकी उसके आगे कुछ भी नहीं है, गवर्नमेंट ऑफिस है।
गवर्नमेंट ऑफिस है ज़्यादा।
बाकी इतना ही है दोस्तों। बाकी वो आप फ्लैग आगे देख सकते हो, जैसे शिमला के रिज में फ्लैग है उसी फ्लैग की याद दिलाता है।